तो कोई नहीं था।
किसी ने देखा है क्या? काल्पनिक नहीं है तो क्या है? पृथ्वी पर रहने वाला आदमी और सूरज के कैसे निकल जाएगा? इस
बिहार में राम को लेकर एक बार फिर राजनीतिक गर्म हो गई है। जिस तरीके से कल Jitan Ram Manjhi ने राम को काल्पनिक बताया और एक कहानी बताई, जिसको लेकर सीधे तौर पे कह सकते हैं कि राम को लेकर एक बार फिर बिहार की सियासत में भूचाल आ गया। वहीं आज पूर्व अध्यक्ष रहे विधानसभा के उदय नारायण चौधरी से यह सवाल पूछा गया तो सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि ये एक काल्पनिक है और उनके समर्थन करते हुए नजर आए बयानों से। वहीं उन्होंने कहा कि पृथ्वी पर रहने वाले कभी सूर्य को निगल सकता है क्या? वहीं राम के बयानों पर उन्होंने कहा सीधे तौर पर कि ये लोग सिर्फ जनता को भ्रम फैला रहे हैं और जो चीजें जरूरी है वो जनता के हित में होनी चाहिए, चाहे वो रोजी रोटी मकान की बात करें, गरीबों की बात करें, लेकिन ये तमाम चीज़ों पर बात नहीं हो रही है। तो लोगों में एक भ्रम फैलाने के लिए इस तरह के प्रोपगंडे अपनाए जा रहे हैं और इस तरह के बयान दिए जा रहे हैं। राम को पाठ्यक्रम में शामिल कराने को लेकर इस सवाल पर कल Jitan Ram Manjhi ने सीधे तौर पर राम को काल्पनिक बताया और एक कहानी बताया था, जिसके बाद से ही बिहार की राजनीतिक में भूचाल सा आ गया। वहीं उदय नारायण चौधरी ने कहा है कि सूर्य को कोई पृथ्वी पर रहने वाला निगल सकता है क्या? और उन्होंने क्या कुछ कहा है राम को लेकर, जिस तरीके से बयान शुरू हो गए हैं उनके बयानों को भी हम सुनाते हैं जो राजद के कद्दावर नेता उदय नारायण चौधरी ने और बिहार विधानसभा के पूर्व के अध्यक्ष रह चुके क्या कुछ कहा है इस मामले पर, पहले उनके बयानों को सुनिए आप।
रहा है कल भी प्रशिक्षण हुआ, आज भी सर क्या कुछ खास होगा? लालू प्रसाद यादव भी आ, क्या जुड़ रहे हैं इस प्रशिक्षण?
अब देखिए क्या होता है, प्रोग्राम जैसे होगा उसी के अनुसार चलेगा।
सर एक एक सवाल है सर, Ramayana के पाठ्यक्रम को पाठ्यक्रम में शामिल करने की बात हो रही है। Jitan Ram Manjhi का एक बयान आया है कि Shri Ram का कोई अस्तित्व नहीं था और ऐसी महापुरुष की बात वो नहीं मानते हैं Shri Ram को लेकर।
ये सरकार के पास रोजी रोटी का कोई सवाल नहीं है, बेरोजगारी दूर करने का सवाल नहीं है, चिकित्सा सुविधा दूर करने के सवाल नहीं है, गरीब लोगों के भोजन के आवास की व्यवस्था का कोई सवाल नहीं है। तो ऐसे ही फालतू फालतू ये सब विषय चुनते रहता है जिससे लोगों को के दिमाग को भरमाया जा सके।
राम के अस्तित्व पर जो सवाल उठ रहा है कि नहीं थे या थे, इस पर सर क्या कहेंगे?
डाइवर्ट
ये सिर्फ काल, काल्पनिक कहानी है।
मांझी जी मांझी जी कहते हैं कि राम का अस्तित्व कोई नहीं था।
किसी ने देखा है क्या? काल्पनिक नहीं है तो क्या है?
बताइए, पृथ्वी पर रहने वाला आदमी और सूरज के कैसे निकल जाएगा? ये सब काल्पनिक कहानी ना है।
तो आपने साफ तौर से सुना कि राम को काल्पनिक बताया जाने पर बवाल मच चुका है। वहीं उन्होंने कहा कि पृथ्वी पर रहने वाला सूर्य को निगल सकता है। सिर्फ गरीब की बात करनी चाहिए, चिकित्सा की बात करनी चाहिए, रोजगार की बात करनी चाहिए। तमाम मुद्दों को लेकर इस तरह के बयान देते रहते हैं। जो जरूरी है वो बयान नहीं दिया जाता है और लोगों की समस्या का समाधान नहीं किया जाता है। इस तरह के गलत सलत बयान देते रहते हैं। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें द HD News के साथ और देखते रहें द HD News.